दिदी भाईया नमस्ते परनाम और आज हम आए हैं अपने पुन-पुन घाट पर और यहां आपको दिखाएंगे ग्रामीन बच्चे कैसे मचली पकड़ते हैं अपने देशी जुगार से भारत की पुरानिक नदियों में से भी एक पुन-पुन नदी है जैसे गंगा नदी है उसी तरह के पुन-पुन-दी की फिको बगारता है और बच्चे अपने देशी जुगार से अस्थानिय बच्चे मचली पकड़ रहे है प्ते होुए बेहो खेली लगा, भी अन्मोग है? शुआ कWasalam के लूग देका में पिखन झाल सा ज्हालयए करें में कमरां के ढंगने साहर हुआ जात्रों प्रिम है क्यार ज을 हम सब चंदयत कर समयल को जहा है महा चली प्रिमक कहत करें देखी एक छोटे सा बच्चे हैं जो किस तरह से आठा का चारा लगा कर पकड़ते हैं ये देखिं आठा लगा रहे हैं मच्री पकड़ने के लिए और इसे पानी में रखा जाएगा पांच से दस मिनट तक ये पानी में लगा दिये हैं पानी में दबा दी हैं पांच मिनट के लिए और इसे पांच मिनट के पश्चाथ फिर से निकाला जाएगा नम्यों पत्ता माता हो जाएगा अगले पांच मिनट के लिए पांच मिनट के बाद इसे फिर से निकाला जाएगा और उसके बाद जो मचली निकलती है वो कुछ इस प्रकार से होती है यह देखें यह देखें कोर बच्चा लेकिया है बाबू पढ़ते हैं लोग लाबू पढ़ते हैं किस काक्छाम पढ़ते हैं आप कितना छटी काक्छा के चात्र हैं और खाली समय में अपने जीव को पार्जन के लिए यह कुछ कार करते हैं ग्रामीन बच्चे पानी आप डालते हैं यह देखें इनका कुछ आटा है आटा है यह आटा है और इसमें ढलते हैं बच्चे यह आटा है इसमें डालते हैं बच्चे अच्चुम्बक से पैसा आता है आज कुछ पैसा मिला आज पैसा नहीं मिला यह देखिए बच्चा वह भी डाल रहा है काफी बच्चे यहां मच्छी पकड़ने की जो कला है वह अपना कर रहे हैं मच्छी पकड़ रहा है और इसमें भी जो आतले जिजाई आप कितना कटोरा लगाए हैं और आप जी चार कटोरा और इनका एक कटोरा और आप बाबु आप ही याइसी खेलने आ गया है तीन बार के इतना मचली तीन बार के हैं इतना मचली काफी मेहनत है काफी स्रम शमता क्या शकता है तब कहीं जाकर इन मेहनत के पश्चाद इन मचलियों को पकड़ा जाता है और बच्चे अस्थानिय बच्चे हैं ग्रामीन बच्चे हैं अपने जीव को पारजन के लिए दोपैसे सहायक हो अपने घर परिवाश चलाने के लिए उनमें ये जोडते हैं और अभी स्कूल बंद है विद्याले बंद है इसलिए खाली समय वैतीत कर रहे हैं मनरंजन कर रहे हैं पांच मिनट में कुछा आ जाता है अच्छा पांच मिनट में कितना मचली आ जाता है के पीसे पांच मिनट में आ ही जाता है और एक किलो होने में कितना समय लगता है ये किलो मचली बहता है 20 रुपे किलो ये मचली बेशते हैं और एक घंटा गाला को लगाने पर लगभग 10 बार उसary को लगाने पर किलो मचली टी है और लगभग ए घंटा का समय लगता है और एक किलो मचली मिलती है और जब है किलो मचली भीकती है तो बीस रॉपय कील दो मिलता है अच्छा अच्छा मजत पचीस के आप लूक कहते तो 20 के लोग ग्राहक लेले लते हैं हाँ यही है अच्छा ठीक है यह नई तकनीक है बच्चों की दिन भर में 50 रुपया के मचली बेच रते हैं आप लोग अब गिर लाओ घ्ले निटी शुठा कदालगा अगर चाहिए तो पचाहिए अगर चाहिए तो पचाहिए तो बेचिया अगर बेचिया अगर देख बगल सो रुपया दिन भर में पांच घंटा में सो रुपया यानि कि पांच घंटा में पांच किलो मचली पकड़ में आता है एक घंटा में किलो और आटा कितना लगता है आधा किलो आटा में कितना मचली पकड़ी पकड़ी आजाएगा देखिए एक और बच्चा खोल रहा है देखिए इनमें कितनी मचली है है भी या नहीं है वह आपके सामने है देखिए यह रहा इनकी मचली और यह यह अच्छा पानी में क्यों रखते हैं इसे जिन्दा खाते हैं तो यह पानी में रहेगी तो काफी देर तक जीवित रहेंगी और खराब नहीं होंगी इसी के लिए इन बच्चों की मेहनत को देखिए कितनी मेहनत से और कितनी कठी परिश्रम से यह मचली मारते हैं पकड़ते हैं और तब कहीं जाकर 20 रुपे प्रती किलो मचली का दर्स ही नहीं मिलता है और पांच घंटा मचली पकड़ने के बाद इने करीब पचास से सो रुपे तक मिलते हैं मात्रे ग्रामिन बच्चें जीव को पारजन के लिए अपना घर चलाने के लिए सब इने करना पड़ता है क्योंकि गाउं में थोड़ी सी लोगों की आर्थिक परिशानिया हैं कठनाईया हैं घर परिवार चलाने के लिए भी कार करना जर दूरी हो जाता है लेकिन आप लोग पढ़ाई ज़रू रखिया सिक्षा को जारी रखिएगा पढ़ाई में कोई कमी नहीं चोड़िएगा पढ़ने में ताकि आगे चलके यह सब कारे ना करना पड़े कमी कारे टाले कें लोग दूरा फंदा लो पाराई फands, अओकी हो लोगा सब मोर चलके ऐसातक कि आपाई नहीं पाराई ताहिएगा रखिएग जिश कर दो